तो दोस्तों सब चाहते हैं कि उनकी जो बेडरूम की दीवार है बैक साइड की, वो काफी ज्यादा अच्छी दिखे, या आपके लिविंग रूम की लॉबी की, तो उसके लिए एक ऑप्शन काफी ज्यादा अच्छा है, वो है wall moulding. तो moulding या ट्रिम का आजकल ट्रेंड सा है। आप एक रॉयल लुक, एक लग्जरी लुक अगर अपने दीवार को देना चाहते हो तो wall moulding उसमें बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसको हम ज्यादा महंगा भी नहीं बोल सकते और ये एक ऐसी लुक देता है जो एक प्रीमियम लग्जरी लुक आपकी दीवार को दे सकता है। तो आज के इसी वीडियो में हर चीज के बारे में बात करेंगे कि किस किस टाइप की ये आपको मार्केट में मिलती है, क्या उसका प्राइस पड़ेगा। अगर आपको अपने बेडरूम में डिजाइन बनाना है, थोड़े ऑप्शन भी दूंगा मैं आपको, अपने बेडरूम में क्या डिजाइन बना सकते हो, उसमें कितना खर्चा आएगा, कैसे इसको सही से कर सकते हैं, कहां धोखाधड़ी हो सकती है और कैसे ये खराब हो सकती है अगर सही से नहीं करोगे। तो इस वीडियो के बाद आप wall moulding खुद से करवा सकते हो, फुल नॉलेज इस वीडियो में मिलेगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। सबसे पहले आपको टाइप पता होनी चाहिए कि आप अपने घर में लगवाने जा रहे हो तो उसमें क्या-क्या ऑप्शन आपके पास होता है। सबसे पहले ऑप्शन स्टार्ट हुआ था पेरिस वगैरह में, वो काफी ट्रेंड था, मतलब लोग करवाते थे, तो पीओपी वहां ऑप्शन काफी ज्यादा था और इंडिया में भी पीओपी से ही शुरू हुआ था, प्लास्टर ऑफ पेरिस। लेकिन इसको अभी बंद कर दिया, कुछ लोग करवा रहे हैं, लेकिन इसकी लाइफ काफी कम होती है। दीवार पे अगर सीलन आ गई, डैम्पनेस आ गई तो ये निकल जाती है, अगर कोई जोर से कुछ चीज लगेगी तो निकल जाएगी और क्रैक्स आ जाते हैं। तो पीओपी की moulding बंद, इसको हम ऑप्शन में लेंगे ही। फिर ऑप्शन आता है हमारे पास Pvc, डब्ल्यूपीवीसी और चारकोल। ये ऑप्शन इस समय सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में है। अगर हम सिंपल लैंग्वेज पकड़ लेते हैं इसको, Pvc बोलूंगा, उसमें हमारी डब्ल्यूपीवीसी भी आ जाएगी और चारकोल का भी आ जाएगा। Pvc मैंने बोल दिया, आपको समझने में इजी होगा। एक मटेरियल आ गया Pvc का, दूसरा मटेरियल आता है वुड। वुड और Pvc की moulding इस समय ट्रेंडिंग में है, सबसे ज्यादा यूज हो रही है। तो अगर हम बात करते हैं, आपकी दीवार अगर है पुरानी, मतलब आपने पेंट कर दिया है और आप चाहते हो कि पेंट नहीं करूंगा अभी, क्या मतलब एक बार पेंट कर दिया, सिर्फ मेरे को क्या चाहिए, मेरी दीवार एक अच्छा सा लुक दे दे मेरे को, या सिर्फ आपने पुट्टी करवाई है और आपको लुक चाहिए, तो उसमें ऑप्शन होता है Pvc moulding का, या चारकोल moulding भी बोल लो। तो इसका काफी ज्यादा चलन है इस समय, काफी ट्रेंड है और काफी ऑप्शंस इसमें मिलते हैं। जो भी कलर आपको चाहिए वो कलर आपको मिल जाएगा। व्हाइट अगर आपकी दीवार है उसके ऊपर ग्रे अगर moulding लग जाए तो चार चांद हो जाती है आपकी दीवार, काफी अच्छा सुंदर दिखता है। मैं खर्चा आगे बताने वाला हूं, लेकिन लमसम अगर मैं बता दूं, एक दीवार आपके बेड के पीछे की दीवार है, अगर लगा लो दस बाई दस की भी दीवार है, पांच से छह हजार रुपया खर्चा आने वाला है, कुछ ज्यादा खर्चा नहीं आएगा। और एक लुक आप देख सकते हो जो पिक्स आपके सामने दिख रही हैं। अभी मैं लाइव किसी दिन आपको साइट पे भी ले जाऊंगा, वहां दिखाऊंगा कैसे moulding की जाती है।
फिर हम बात करते हैं जब हम वुड की, ये हो गया कि पुरानी दीवार थी उस पर हमें moulding करवा दी, व्हाइट कलर की, ग्रे कलर की या चॉकलेट कलर की, किसी भी की कलर की करवाओ, आपको मार्केट में मिल जाएंगी। और जो चारकोल या Pvc moulding स्टार्ट हो जाती है वो आपकी तीस रुपए से स्टार्ट हो जाएगी और सौ, एक सौ बीस तक चला जाता है। मतलब क्या होता है, इसमें साइज आते हैं, कोई दस, बी, बीस एम एम का साइज भी आएगा, बाईस एम एम का साइज भी आएगा और बड़ा भी आएगा, छोटा भी आएगा। तो हम पकड़ लेते हैं तीस रुपए रनिंग फीट, कितना? तीस रुपए रनिंग फीट से डेढ़ सौ रुपये रनिंग फीट आपको जो W P V C moulding, charcoal या Pvc, इन सब में एक जैसा ही है, मटेरियल का फर्क है थोड़ा बहुत, तो वो आपके पास हो गए। अभी आते हैं ऑप्शन जो एक मैं बोलूंगा, अगर लाइफ चाहिए आपकी moulding की, अच्छी लाइफ हो और वो टिकी रहे, आप बार बार पेंट कराओ खराब नहीं हो, तो वुड की सबसे बेस्ट है। लेकिन वुड में भी आपको ऑप्शन मिल जाता है एमडीएफ का, फिर आपको ऑप्शन इसमें मिलता है सॉलिड वुड का और H D M H R. मैं समझाता हूं क्या है ये सब चीजें, पहले समझ लो सॉलिड वुड क्या हो गया। सॉलिड वुड की चलन में है, लोग अगर सस्ता काम करवाना है आपको तो सॉलिड वुड की आप moulding करवा लो। सॉलिड वुड में काफी अच्छी आ, साल, टीक, ये जो वुड है ये काफी अच्छी है, मतलब इसमें क्रैक नहीं आता और मुड़ती नहीं है। सो एक वुड का एक दिक्कत ये आती है कि इसका क्या होता है, अगर दीवार गीली होगी तो ये थोड़ा ना उखड़ने का डर रहता है, थोड़ा फोल्ड होने का। लेकिन जो साल और टीक की वुड रहती है ये सीजन में श्रिंक और एक्सपेंड नहीं होती, तो इतना ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं रहता है। लो बजट अगर आपको चाहिए सॉलिड वुड के लगाओ, दस रुपये रनिंग फीट से स्टार्ट हो जाती है। कितनी? दस रुपये रनिंग फीट से स्टार्ट हो जाएगी और चालीस से पचास रुपये रनिंग फीट चल जाएगी और बेस्ट ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें एक दिक्कत रहती है, आपको वुडन कलर ही मिलेगा, मतलब वुड का कलर मिलेगा। अगर आपकी अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है, अपनी दीवार पर करवाना चाहते हो तो ये moulding करवा लो। जब ये moulding करवा लोगे, उसके ऊपर मैं आगे प्रोसेस बताने वाला हूं कैसे कैसे पेंट वगैरह पुट्टी करनी पड़ती है। ये हो गया सॉलिड वुड। फिर आपके पास ऑप्शन होता है H D H M R. ये क्या हो गया H D H M R? ये भी एक वुड का ही फॉर्म है, लेकिन काफी अच्छी, मतलब आपका अगर बजट ज्यादा है और आप चाहते हो कि आपका ये खराब भी नहीं हो, भले डैम्प में Dampness वाली दीवार हो, भले कुछ भी हो, तो H D H M R जो है काफ़ी अच्छा है। ये साठ से सौ रुपया रनिंग फीट आपको मार्केट में मिल जाएगा और ये लुक काफ़ी अच्छी लग्जरी लुक देता है आपकी एक दीवार को, और इसमें ना फटने का डर रहता है ना उखड़ने का। तो थोड़ा ये H D H M R एक अच्छा प्रोडक्ट है अगर वुडन में जाना चाहते हो। फिर होता है एम डी एफ और H D F. M D H D F में नहीं प्रेफर करूंगा क्योंकि अगर गीली दीवार होगी तो वो तो फूलना ही फूलना है। तो ये आपको तीस रुपये से साठ रुपये पर रनिंग फीट में मिल जाएगा एमडीएफ, और ये भी काफी अच्छी लुक लेता है। लेकिन वुडन में अगर जाना चाहते हो, बजट कम है, तो आप सॉलिड वुड के साथ जाओ, बहुत अच्छा है, सस्ते में मिल जाएगी। लेकिन जब आप उसको लेबर से करवाओगे काम, तब ध्यान देना पड़ता है। देखो हमने सॉलिड वुड ले ली सस्ते में, जब लेबर से हमें काम करवाना है, सबसे पहले देखो मैं एक पूरा आपको बता देता हूँ, आपके बेडरूम है, दस बाई दस की दीवार है, पहले तो उसकी मेजरमेंट कर लो कि किस हिसाब का आपको डिजाइन बनाना है। आपको उसको मार्क करवा लो, पेंसिल से पूरा मार्क करवा लिया, ठीक है। और ध्यान रखना दीवार में आपकी अंडुलेशन नहीं होनी चाहिए, उबड़ खाबड़ दीवार होगी तो दिक्कत आएगी, वो अच्छे, अच्छे से चिपका नहीं, उखड़ी उखड़ी सी रहेगी। तो आप पहले तो एक पुट्टी का अगर पॉसिबल है एक कोट करवा लो, ठीक है, पुट्टी का कोट करवा लिया, उसके बाद उसको ड्रॉ करवा लो कि आपका पहले तो आपको पूरा मेजरमेंट लेना पड़ेगा कि 10 बाई 10 का कमरा है, साइड से हम 6-6 इंच छोड़ रहे हैं, बीच में ये डिजाइन बढ़ेगा। लास्ट में मैं डिजाइन भी दिखाऊंगा आपको एक बेडरूम के लिए, और उसमें कितनी कितनी जगह छोड़नी है वो ड्राइंग में आपको दिखा दूंगा वो, ठीक है। तो आपने ये ले लिया, ड्रॉ कर लिया उसको। फिर उसके बाद उसमें जो वुडन की है आपने चूज कर ली कि मेरे को ये पट्टी चाहिए, वो आपको 8 से 10 फीट के साइज में मिल जाएगी मार्केट से, वो ले आओ। जितनी आपको रिक्वायरमेंट है 5 से 10% ज़्यादा ही लेना, क्योंकि वेस्टेज इसमें होती है। जब ये ले आओगे उसके बाद आपको उसको लगवाना है दीवार पे, और जब दीवार पे लगवाओगे ध्यान रखना जब भी लगवा रहे हो हेडलेस कील होने चाहिए, जो कीला नेल्स जिन्हें बोलते हैं वो लगाते हैं। जो moulding पे लगाओगे हर एक फीट पे, हर एक फीट पे लगाने हैं, मतलब दूर दूर नहीं लगा दिया कि 6 फीट पे लगा दिए जहां 2 फीट पे, हर एक फीट फीट पे हेडलेस कीला लगाओ और अंदर से moulding को फेविकोल लगा लो, पहले पूरी moulding को फेविकोल लगाओ, फिर चिपकाओ, फिर कीला लगाओ। उससे क्या होगा, वो उखड़ेगी नहीं, उसके उखड़ने के चांसेस काफी ज्यादा कम हो जाएंगे। जब ये काम आपका हो गया, अच्छे से डिजाइन बना के लगवा दिया आपने, उसके बाद उसको आपको क्या करना है, उसके जो जॉइंट्स होंगे, देखो फेविकोल से पूरा चिपका नहीं होगा, बीच बीच में मतलब दीवार और उसकी moulding के बीच जो गैप होगा उस गैप को फिल कर दो। और उसको जब फिल करना है, पुट्टी और पेंट को या एनिमल जो पेंट आता है उन दोनों को मिक्स कर लो। जब मिक्स करके उसकी पैकिंग कर दो, अच्छे से फिल कर दो, ठीक है। जब फिल कर दिए जॉइंट, फिर उसके बाद चाक मिट्टी जो आती है, पुट्टी भी कर सकते हो, मतलब पुट्टी का भी उस पर मार सकते हो, लेकिन चौक मिट्टी बेस्ट रहती है, एक फिनिश स्मूथ देती है। चौक मिट्टी लो और उस पर थोड़ा जो गैप है वो भर लो, उसके बाद रेगमार करो, ठीक है। 150 नंबर का रेगमार लो, उसको अच्छे से रब कर लो, फिर चौक मिट्टी थोड़ी सी उसमें चौक मिट्टी लगाओ, फिर 220 का रेगमार कर लो, फिर चौक मिट्टी लगाओ और 320 का रेगमार कर लो। उसके बाद जो फिनिशिंग आएगी एकदम मस्त फिनिशिंग आएगी। मैं जल्दी वीडियो लाने वाला हूँ, ये हमने पूरा प्रैक्टिकली मैं दिखाऊंगा, हमने ये कर चुके हैं एक साइड पे वीडियो एडिटिंग में, तो वो पूरा मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से करना है। उसके बाद एक कोट प्राइमर मारो और उसके बाद पेंट कर लो एक दो कोट, और एशियन पेंट का जो लग्जरी पेंट आता है वो करवाओ उस दीवार, उसी दीवार पे कराओ, पूरे घर में अगर नहीं करवाना है तो काफी अच्छी लुक उसमें देगा, ये मैं गारंटी देता हूं, काफी अच्छी लुक देता है। तो ये हो गया कि वुडन का करवाओ। अगर पुरानी दीवार है, जैसे मैंने कहा Pvc, डब्ल्यूपीवीसी, चारकोल के जो आते हैं वो लगवाओ, वो भी एक बेस्ट ऑप्शन है। 30 से 150 रुपए में शुरू हो जाता है और उसमें ना पेंट करने की जरूरत है ना उसमें पुट्टी लगाने की जरूरत है। डायरेक्ट क्या होता है, वो Pvc का पूरा आपको 8 से 10 फीट में मिल जाएगा। उसको कटिंग करनी होती है, 45 डिग्री पे कटिंग की और उसको पीछे क्या एडिजिव लगाया जाता है। एडिजिव लगा के चिपका दिया जाता है, ऊपर मास्किंग टेप लगा दी जाती है और निकाल दी जाती है। तो इस तरीके से वो अगर आपको चाहिए आपके घर में गंद नहीं डालना है, आपको पेंट वेंट वाला चक्कर नहीं डालना है, तो Pvc डब्ल्यूपीवीसी बेस्ट ऑप्शन है। वो भी अगर आपने एडिजिव अच्छे से लगाया होगा वो इतनी जल्दी निकलता नहीं है। लेकिन अगर नई कंस्ट्रक्शन है तो जो सॉलिड वुड वुड है, जो आपका ये H D H M R है, ये बेस्ट है, इसको लगाओ तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी एक आ, मैं आपको बता दूं, अगर आपकी दीवार
एक लमसम आइडिया आपको मैं दे दूंगा कि कितना खर्चा आएगा उसमें। सबसे पहले हमने डिज़ाइन एक चूज़ कर लिया कि कुछ ऐसा डिज़ाइन है, मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगा डिज़ाइन, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमने ले लिया, जो हमारी सबसे पहले ध्यान रखना, जो हम नापते हैं ना, ये जैसे ये है ना, ये लगा लो दो फीट है यहाँ से यहाँ तक, तो ये दो फीट काउंट होगा, मतलब दो फीट, ये छः फीट है, ऐसे ऐसे पूरा हमें रनिंग फीट में नापना होता है, स्क्वायर फीट में नहीं, रनिंग फीट में अप्रॉक्स हमारी ये इस डिज़ाइन में पूरी सॉलिड वुड का हम निकाल लेते हैं, पहले Pvc का बाद में निकालते हैं, ठीक है। तो सॉलिड वुड का हमने लगभग 120 रनिंग फुट हमें ये moulding लगी सॉलिड वुड की, ओक की हम ले आए, ठीक है। तो बीस रुपये की हमें रनिंग फीट मिली थी मार्केट से, 120 हमें टोटल लगी, तो चौबीस सौ से चौबीस सौ रुपये की हमारी moulding आ गई। जिस हिसाब से डिज़ाइन चूज़ करोगे उस हिसाब से हो गया। तो लगभग चौबीस सौ की हमारी आ गई। उसमें हमें फेविकोल और स्क्रू लगाना था, क्योंकि जब हम इसको फिक्स करेंगे पीछे फेविकोल लगेगा, ऊपर हेडलेस स्क्रू, तो अप्रॉक्स वो आ गए चार सौ रुपये के हमारे स्क्रू और फेविकोल आ गया था। सैंड पेपर भी चाहिए हमें चार किस्म का, और चाक मिट्टी भी चाहिए, तो पाँच सौ रुपये की हमारी फेविकोल और चाक मिट्टी आ गई। क्लियर। पेंट कोई पंद्रह सौ रुपये का हमारा पेंट लग गया, क्योंकि काम चल रहा है हमारा, अलग से हमने लाया नहीं, क्योंकि तभी पॉसिबल होता है कमरे में करवाने, ऐसे भी लाओगे तो पंद्रह सौ रुपये का पेंट पकड़ लो, हमारा पेंट लग गया। लेबर जो कारपेंटर वो दो दिहाड़ी लगा देगा, आठ सौ रुपया यहाँ रेट चल रहा है, तो सोलह सौ रुपया हमारा कारपेंटर का लगा लो, मतलब एक दिन में कर सकता है वो ख़त्म, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा काम नहीं है, एक दिन में मज़े से ख़त्म हो जाएगा, हम दो पकड़ लेते हैं, ठीक है। फिर जो पेंटर है उसके दो दिन लग जाएंगे, ठीक है। एक दिन उसने पुट्टे चौक मिट्टी करके रगबग कर दिया, एक दिन में हो जाता है एक दीवार का काम, लेकिन दो दिन पकड़ लेते हैं सोलह सौ, तो अप्रॉक्स आठ हज़ार रुपया लमसम, अप्रॉक्स बोल रहा हूँ मैं, आठ हज़ार रुपये लग जाएगा। ये पाँच से छः हज़ार रुपये में भी हो जाता है, ठीक है। फिर अगर Pvc का लगवाते हैं हम, मतलब चारकोल Pvc डब्ल्यू Pvc, तो इसका जो अगर यही हम पकड़ते हैं 120 रनिंग फीट था हमारा, तो चालीस रुपये हम रेट पकड़ लेते हैं, सस्ते भी आते हैं यार, बहुत सस्ती है ये, तो चालीस रुपये रनिंग फीट रेट पकड़ते हैं, तो अड़तालीस सौ रुपये का हमारा मटेरियल आएगा। कारपेंटर एक दिन एक दिहाड़ी लगाता है, उसमें ज़्यादा नहीं लगता क्योंकि मास्किंग टेप वगैरह लगती है, तो सिक्सटी फोर हंड्रेड मतलब और थोड़ा बहुत लमसम पकड़ लें तो सात हज़ार रुपये में हमारा वो ख़त्म हो जाएगा। इसमें ना पेंट की ज़रूरत होती है ना पुट्टी की, ये कोई दिक्कत नहीं है, इसको बस लगाने का थोड़ा है। जब एडिजिव वगैरह लगाओगे तो एडिजिव और मास्किंग टेप, एडिजिव लगाने की पूरी चीज़ है, तो ये चीज़ आपकी है, तो दोनों का खर्चा अभी पता चल गया। अभी मैं थोड़ा आपको ड्राइंग दिखा देता हूँ किस हिसाब से होती है इसकी।
देखो यहाँ देखो, अगर डिज़ाइन देखें तो जैसे ये डिज़ाइन है तो छः छः इंच दोनों में जगह छोड़ी है और ये सिंपल डिज़ाइन है, ये तीन से चार हज़ार रुपये में ये डिज़ाइन आपका कंप्लीट हो जाएगा। ये सामने जो डिज़ाइन देख रहे हो, कुछ ज़्यादा कॉस्टली वाला डिज़ाइन नहीं है। मतलब जैसे यहाँ पे यहाँ से भी छः इंच जगह छोड़ी है, यहाँ से भी छः इंच जगह छोड़ी है और फिर डिज़ाइन के अंदर भी छः छः इंच और ये वाली जो एक फीट जगह छोड़ी हुई है। फिर वैसे ही हम, और ये जो डिज़ाइन मैंने देख रहा हूँ ये ये लीसिया डिज़ाइन है, ये आप वेबसाइट जा, जाके देख सकते हो। तो फिर यहाँ ये ये डिज़ाइन आप देख रहे हो जो, तो इसमें भी क्या किया हुआ है, इसमें भी हमारा ऊपर से नौ इंच छोड़ा है, यहाँ बीच में नौ इंच है, यहाँ नौ इंच है, यहाँ बारह इंच है, यहाँ नौ इंच है, मतलब छः नौ बारह ऐसे इतने इंची छोड़ा जाता है, बाकी बीच का डिस्टेंस अलग से रहा। तो अगर इस ये ड्राइंग देखनी है, अगर ये पीडीएफ चाहिए होगी ना सीधी, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप जाके ये पीडीएफ भी दे सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे ये आ जाएगी, उसमें मैं डाल दूंगा, ज्वाइन कर लो जाके, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है।